हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे sabudane ke ball appam tray में और साबूदाने से ही हम कटलेट बनाएंगे। देखिए ये क्रिस्पी कटलेट भी बनाएंगे, वो भी बिल्कुल बहुत ही कम तेल में, दो दो चम्मच तेल में बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये साबूदाना मैंने 1 कप ले लिया है। इसको भिगा देंगे अच्छे से धो के और इसको 4 घंटे के लिए कम से कम भीगने देंगे। अगर आपके पास समय ज़्यादा है तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं, जिससे कि ये ज़्यादा सॉफ्ट, अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। इसको धो के देखिए मैंने रात भर के लिए भीगने के लिए रख दिया था। अब देखिए इसको चेक करते हैं, ये एक-, एकदम से देखिए एकदम से सॉफ्ट हो गया है। देखिए इस तरह से कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर समय कम है तो 4 घंटे भी काफ़ी है। इसको छन्नी में डाल के इसका पानी बिल्कुल निकाल देंगे। पानी निकलने के लिए इसको रख देते हैं साइड में। और ये मैंने मूंगफली भून के रख लिया है। ये आधा कप मूंगफली है, उसको भून के ठंडा कर लेंगे, इसका छिलका निकाल लेंगे और इसका दरदरा इसको पीस लेंगे। पा-, पाउडर नहीं बनाएंगे। देखिए इस तरह से दरदरा मैंने पीस लिया है। इसका टेस्ट भी ना बहुत अच्छा लगेगा। ये 5 आलू को मैंने बॉईल करके छील के ले लिया है। इसको ग्रेटर की सहायता से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। देखिए इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। इसको ना आप व्रत में भी बना के खा सकते हैं। और जब भी हल्का फुल्का कुछ खाने का मन करे, जैसे तेल ज़्यादा तेल मसाले खाने का ना मन करे, तो भी ये बना सकते हैं इसमें। और देखिए इसे इसमें साबूदाने को डाल देंगे, जिससे कि पानी बिल्कुल निकल गया है। 2 Hari mirch डालेंगे, इसमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। और थोड़ी सी Dhaniya Patti डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें 2 चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। जीरे का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आएगा। और ये 4 चम्मच मूंगफली जो दरदरा करके पीस के रखे थे ना, उसको डाल देंगे। और ये आधा कप मैंने गाजर, गाजर को घिस के डाल दिया है। इससे इसका कलर भी अच्छा आएगा, बच्चों को बहुत बहुत पसंद आएगा और स्वाद भी बढ़ जाएगा। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे सबको। आलू डालने से ना इसमें खूब अच्छे से सब बंध जाता है, मिल जाता है, इसमें और कुछ डालने की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए इस तरह से मिक्स कर लेंगे और हाथ में फिर तेल लगा के इसको शेप देना शुरू कर देंगे। ये गोल गोल शेप डालेंगे जो कि अप्पे ट्रे में बनाने में आसानी हो। ये देखिए बॉल बन के तैयार हो गया है।
इस तरह से अब ये देखिए एक कटलेट का शेप दे देंगे। ये गोल शेप मैंने दिया है, आप हार्ट का या चौकोर शेप भी दे सकते हैं। इस तरह से सारे बॉल और cutlets, कटलेट को तैयार कर लेंगे। ये व्रत में खाएं, खाने के लिए आप इसमें सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें लहसुन प्याज मैंने कुछ नहीं डाला है। अब देखिए इसके लिए चटनी बना देंगे। ये थोड़ी सी धनिया पत्ती लेंगे और ये दो मैंने मिर्च लिया है और इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच नमक है और इसमें दो चम्मच दही डालेंगे। दही से चटनी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा और इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए ये कलर कितना सुंदर आया है। और अपे ट्रे को गरम करेंगे, उसमें दो दो बूंद सभी में तेल डाल देंगे और इसमें ब्रश की सहायता से इसको इस तरह से फैला देंगे तेल को। अब इसमें बॉल को डालना शुरू करेंगे। जितने भी बॉल बनाए हैं ना सारे इसमें एक एक करके डाल देंगे और इसको ढक के दो मिनट के लिए रहने देंगे। दो मिनट में ऊपर का लेयर क्रिस्प हो जाएगा, तब इसको पलट देंगे। देखिए, देख लेंगे, देखिए लेयर एकदम ऊपर से क्रिस्प हो गया है, तो इसको पलट देंगे। ऐसे ही सारे को उलट पलट के क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। बहुत ही कम तेल में ये बहुत ही टेस्टी साबूदाने का बॉल बन जाता है। इसको व्रत में भी आप खा सकते हैं और ऐसे भी शाम के नाश्ते के रूप में भी इसको ले सकते हैं। और इसको अगर व्रत में, व्रत के अलावा बना रहे हैं तो इसमें प्याज और लहसुन लहसुन भी डाल सकते हैं। मैं तो नहीं डाली हूँ लहसुन और प्याज इसमें। और फिर से एक एक बूंद तेल सब में डाल देंगे और इसको दो मिनट के लिए रहने देंगे। फिर से दो मिनट में देखिए ये बिल्कुल बन के क्रिस्पी बॉल तैयार हो गया है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए सारे बॉल को इसमें निकाल देंगे।
और ये चटनी का कलर देखिए कितना अच्छा आया है। ये बॉल ऊपर से बिल्कुल क्रिस्प है और अंदर से सॉफ्ट है। देखिए एक तोड़ के दिखा देते हैं। देखिए कितना टेस्टी है। एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा। अब चलते हैं cutlets, कटलेट बनाने की तरफ। ये दो चम्मच तेल तवे पर डाल देंगे। बस इसमें ही ये फ्राई हो जाएगा। दोनों तरफ से अच्छे से इसको सेक लेंगे। इसको भी दो मिनट के बाद पलटना शुरू करेंगे। देखिए ये एक तरफ से क्रिस्प हो गया है, दोनों तरफ से ऐसे ही क्रिस्प कर लेंगे। एक एक करके सभी को पलट देंगे। ये बच्चों को बहुत अच्छा लगता है और बड़े भी चाय के साथ अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। एक चम्मच तेल ऊपर से और डालते हैं, जिससे कि एकदम से क्रिस्पी हो जाए और लगे जैसे कि तला हुआ है। देखिए बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको निकाल लेते हैं। ये sabudane ki tikki भी इसको कह सकते हैं और कटलेट भी बोल सकते हैं। देखिए बहुत कम तेल में ये बन के तैयार हो गया है और चटनी का स्वाद ऐसा कि आप एक बार बनाएंगे ना तो ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।